तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताएंगे AACCC STRAY VACANCY ROUND के बारे में। काफ़ी सारे बच्चे टेंशन में आ रहे थे, सर ये बताइए कि AACCC का STRAY VACANCY ROUND होगा क्या नहीं होगा। काफ़ी सारे यूट्यूबर बता रहे हैं कि ऑलरेडी सीट्स भर गई हैं अच्छे सारे कॉलेज के अंदर, तो अब STRAY VACANCY ROUND नहीं होगा। तो दोस्तों ऐसी बात है कि आपका राउंड तो होने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि दोस्तों जो NCISM के द्वारा ऑफिशियल शेड्यूल आया है उसके अंदर आपका राउंड का शेड्यूल मेंशन कर रखा है। तो अब बात आती है सर कब से राउंड है आपका। राउंड है आपका 30 तारीख से। यहाँ पे आप देख सकते हैं शेड्यूल है इनका पूरा, उसको मैं एक बार डाउनलोड करके आपको वापस से दिखा देता हूँ। काफ़ी सारे बच्चे बहुत परेशान में आ रहे थे कि सर हमारे 520 मार्क्स हैं, 522 हैं, 524 हैं, एक नंबर से रह गए हैं, दो नंबर से रह गए हैं, क्या हमें सर STRAY VACANCY ROUND में कॉलेज मिल जाएगा? सर गवर्नमेंट एडेड भी चलेगा, पर इस बार आप बता दीजिए कॉलेज मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी पब्लिकेशन हो जाएगी SEAT MATRIX की 30 अक्टूबर को, और 30 से लेके आपका 1 तारीख तक रजिस्ट्रेशन चलेगा। इसके बाद आप देख सकते हैं आपका रिजल्ट आ जाएगा 4 नवंबर को। अब काफ़ी सारे बच्चे टेंशन में आ रहे हैं, सर क्या STRAY VACANCY ROUND में 2-4 ही सीटें आएंगी, क्या सर ज़्यादा आ जाएंगे? आपको तो पिछले साल का अनुभव है, आप बता सकते हैं। तो हाँ, आपका STRAY VACANCY ROUND सबसे पहले मैं बता दूं कंडक्ट तो होगा ज़रूर, चाहे आपकी 1 या 2 सीट आए तो भी आपका कंडक्शन होगा STRAY VACANCY ROUND का। और जिस हिसाब से आज के CUTOFF के सिनेरियो को देख के बता रहा हूँ, मॉपअप राउंड के अभी सीटें भर गई हैं ऑलमोस्ट, आप मान के चल सकते हैं, परंतु अभी भी काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जो उन्हें कॉलेज को लीव कर देंगे सवाए इस चीज़ को जानते हुए कि उनकी सिक्योरिटी जाएगी। इसके बाद अब बात आती है इसके बाद बात आती है सर हमें ये भी बता दीजिए अगर हमें BMS नहीं मिल रहा है क्या हम सर प्राइवेट से कर लीजिए, प्राइवेट से करने में कोई डिफरेंस तो नहीं आएगा, क्या हमारी डिग्री की वैल्यू वही रहेगी, क्या घटने वाली है? इसका काफ़ी सारे बच्चों को डाउट था और पूछ रहे थे सर ये हमें बता दीजिए लो बजट प्राइवेट कॉलेज के बारे में। अगर अभी तक आपका एडमिशन नहीं हुआ है किसी भी कॉलेज में और आप अभी भी टेंशन में हैं कि सर हमें कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, हमारे मार्क्स जो भी कॉलेज मिलता हो, आप अगर आप जस्ट क्वालिफाइड भी हैं और आपने AACCC और अपने स्टेट काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन करवा रखा है तो अभी भी आपके पास एक लास्ट मौका बचता है दोस्तों हमारे गाइडेंस सेशन में रजिस्ट्रेशन करवाने का। हम आपके बेस्ट से बेस्ट आपको बता देंगे आपके लिए क्या हो सकता है उसके बारे में और आपको कॉलेज दिला देंगे। तो आपके पास अभी लास्ट मौका है अपने साल को बचाने का। हमारे गाइडेंस सेशन को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। ज्वाइन करने के लिए दोस्तों नीचे दिए गए हमारा इंस्टाग्राम लिंक पे आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, वहाँ से हम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर लेंगे आपको। तो दोस्तों ज़रूर आप इंस्टाग्राम लिंक पे डायरेक्ट मैसेज कीजिएगा और फॉलो कीजिएगा हमें वहाँ पर भी, जिसके कारण हम आपको डिटेल गाइडेंस दे सकें, आपको पर्सनली देंगे, किसी दूसरे यूट्यूबर की तरह आपको ग्रुप में नहीं डाल देंगे, कॉमन ग्रुप में आपको पर्सनली बेसिकली आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग बेस्ट से बेस्ट कॉलेज सजेस्ट करेंगे और आपकी इन्फॉर्मेशन हमारे और आपके बीच में ही रहेगी, किसी के साथ लीक नहीं होगी, इसकी भी हम गारंटी देते हैं। काफ़ी सारे बच्चे बोल रहे थे सर हमने अपने काउंसलर को इन्फॉर्मेशन दी थी, उनके प्रेफरेंस लिस्ट गलत बना दी है, उन्होंने हमें ब्लैकमेल कर रहे।
आपको दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं बता देता हूँ, जितने बच्चे हमारे साथ रजिस्ट्रेशन कर रखे हैं उनका दोस्तों ये मैं गारंटी देता हूँ, जितने रजिस्ट्रेशन करेंगे कि आपकी इन्फॉर्मेशन कहीं नहीं लीक होने वाली। जो भी आपके पास डाटा रहेगा हम बेस्ट से बेस्ट आपको प्रोवाइड करेंगे और आपको निश्चिंत रूप से आपको सेटिस्फाई करके भेजेंगे, आपके कॉलेज दिला के ही भेजेंगे। तो आपके लिए दोस्तों एक गारंटी वाली वीडियो बना रहा हूँ मैं कि आपको दोस्तों कहीं पे भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी हमारे साथ रजिस्ट्रेशन करने में। आपको बेस्ट से बेस्ट कॉलेज अलॉटमेंट दूंगा। बस आपको क्या करना है, नीचे दिए गए इंस्टाग्राम लिंक पे मैसेज करना है अपने स्कोर के साथ, कैटेगरी के साथ, और आपने ये पूछना है आपको कौन सा कॉलेज चाहिए। अगर आपके लिए सीट वैकेंट रहेगी तो हम आपको वो कॉलेज प्रोवाइड कर देंगे, नहीं तो आपके लिए सब्सिक्वेंट ऑप्शन रखेंगे जिसके कारण आपका ये साल बर्बाद ना हो। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण आपके पास ये लास्ट मौका बचता है कि अभी भी आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया तो अभी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, आपके लिए बेस्ट से बेस्ट करेंगे। और ये इतनी गारंटी देता हूँ, जितनी हम डिटेल में आपको गाइडेंस देते हैं उतनी आपको कहीं यूट्यूबर पे कहीं पे भी दोस्तों ऑनलाइन गाइडेंस में नहीं मिलेगी। तो इसके लिए दोस्तों आप बेफिक्र हो जाएं, रजिस्ट्रेशन करवाएं और आपके लिए बेस्ट से बेस्ट हम करेंगे जिसके कारण आपको कॉलेज मिल सके। अब बात आती है सर हमें BHMS मिल रहा है गवर्नमेंट, BHMS करें क्या BMS करें प्राइवेट से? देखिए दोस्तों BHMS की अपनी वैल्यू है, BMS की अपनी वैल्यू है। BHMS जैसे कि आप देख सकते हैं आज के सिनेरियो में BMS को ज़्यादा बच्चे ले रहे हैं, तो इसके कहीं ना कहीं मुझे ये डर है कि जैसे एक ज़माने में BDS को ज़्यादा ऑप्ट करते थे, कहीं ना कहीं BMS वाले डॉक्टर ना बढ़ जाए, इसके कारण उनकी कंपटीशन बढ़ जाए और उनका रेट मार्केटिंग कम हो जाए। अब बात आती है sir B BHMS करें क्या नहीं करें। BMS तो सब फॉलो कर रहे हैं, अंधाधुंध कर रहे हैं, MBBS नहीं मिला BMS कर लिया, एटलीस्ट इंसानों के डॉक्टर कहला रहे हैं, जानवरों के नहीं बन रहे हैं। अब बात आती है BHMS का क्या वैल्यू है। BHMS दोस्तों हर कोर्स की अपनी एक अच्छाई होती है, अपनी दोस्तों एक बुराई होती है कहीं ना कहीं। तो अब बात आती है BHMS करना वर्थ it है 2023 में। हाँ, अगर आपको इंटरेस्ट है, अगर आप आयुर्वेदा से डरते हैं, संस्कृत नहीं पढ़ सकते आप, और दोस्तों आपको समझ में नहीं आएगी क्योंकि संस्कृत हार्ड है, सीधी सी बात है। आप इंग्लिश मीडियम से आए हो, आप BMS कर रहे हो, आपको एकदम से ऐसा लगेगा पहले साल में भाई कहाँ पढ़ लिए, इससे अच्छा BSc nursing कर देते। तो सिलेबस वाइज BHMS अच्छा है, BHMS आराम से कर सकते हैं आप, उसमें आपके मार्क्स भी ज़्यादा आएंगे और आपको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो आपने समझना है वे ऑफ दोस्तों टीचिंग इसमें इंग्लिश रहने वाली है और आपको इंग्लिश में सब्जेक्ट पढ़ने हैं, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो सबसे प्लस पॉइंट तो यही रहता है BHMS का कि आपको लैंग्वेज का बैरियर नहीं पड़ता है, BHMS कर सकते हैं आप। उसके बाद आते हैं सर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बताई। BHMS को आजकल कम देख रहे हैं as compare to Ayush courses के अंदर कम प्रमोट किया जा रहा है। तो दोस्तों मैं आपको हमेशा अपनी वीडियो में रियलिटी बताता हूँ, BHMS को सही में कम प्रमोट किया जा रहा है। जो भी आज की डेट में आयुष कोर्स सबसे टॉप पे है वो BMS ही है। अगर आप प्राइवेट से BMS कर सकते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं, तो must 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 go for it. क्यों? प्राइवेट की और गवर्नमेंट की BMS की डिग्री में कोई अंतर नहीं आएगा, आपकी सर्टिफिकेट सेम आएगी, जो आपका अंतर आएगा वो आपका आएगा नॉलेज का।
पढ़ने वाला सरकारी स्कूल से पढ़ सकता है, प्राइवेट के टॉप स्कूल से पढ़ सकता है। अगर उसको नॉलेज है तो ही उसको सरकारी जॉब मिलती है। यही बात है, सीधी सी बात है। इस सिनेरियो में आप समझ गए होंगे किस बात पे बोलना चाहते हैं। आप किसी भी कॉलेज से कीजिए, चाहे आप अपने आसपास के कीजिए, चाहे आप टॉप मोस्ट कॉलेज से कीजिए, अगर आप खुद नहीं पढ़ेंगे तो आपका रिजल्ट नहीं आएगा, आप एक अच्छा डॉक्टर नहीं बन पाएंगे। और आपको पता होगा दोस्तों, मेडिकल फील्ड एक ऐसी फील्ड है जहाँ पे आपकी नॉलेज और स्किल दोनों ही आपके काम आती है पैसा कमाने में। हर वीडियो में दोस्तों मैं आपको बार-बार ये बोलता हूँ, पहले ईयर से गार्ड बांध लीजिएगा। BMS, BHMS कोई भी मेडिकल कोर्स ईजी नहीं है। आप एक पेशेंट की लाइफ के साथ खेल रहे हैं तो आपको बहुत सीरियस होना पड़ेगा अपने स्किल के लिए, नहीं तो आपके लिए मेडिकल कोर्स ही नहीं बना है, मेडिकल लाइन ही भी नहीं बनी है। क्यों? क्योंकि आप किसी पेशेंट की जान के साथ खेल रहे हैं, वहाँ पर उसको ठीक कर रहे हैं, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि आप उसको ठीक करें, अच्छी तरह से ट्रीटमेंट दें। तो किसी भी मैं पेशेंट के साथ दोस्तों मैं आपका व्यवहार अच्छा सा जानूंगा, किसी भी पेशेंट के साथ लापरवाही नहीं करने दूंगा अपने स्टूडेंट्स को। मैं पहले से बोल रहा हूँ, पहले दिन से बोल रहा हूँ, अच्छे डॉक्टर बनना है तो ये B M S, B H M S करना है, नहीं तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। क्योंकि आज के सिनेरियो में काफ़ी सारे केस आते हैं कि sir B M S, B H M S को तो पंद्रह हज़ार दे रहे हैं, क्यों आपने पंद्रह हज़ार वाले को क्यों देखना है? आपने उसको देखना जो पचास हज़ार, एक लाख, चार लाख कमा रहा है महीने का, उसको देखना है। आप अपनी सोच ही छोटी कर रहे हैं तो उससे क्या मतलब होगा भाई? बीएससी करके लोग एक लाख, दो लाख पीएचडी करके भी कमा रहे हैं और बीएससी करके दस पंद्रह हज़ार में प्राइवेट स्कूल में पढ़ा रहे हैं। तो आपने अपना मोटिव क्या रखना है? ऊंचा रखना है हमेशा। चलो कोई बात नहीं, आपने एमबीबीएस नहीं मिला है, जो अभी है आपके पास उसमें बेहतरीन करीजिएगा। ऐसे दोस्तों अपना मन छोटा करेंगे ऐसे तो आपको कहीं भी सफलता नहीं मिलेगी। आज लिख लीजिए, हम अपनी वीडियो में बिल्कुल सच बोलते हैं, सच के सिवाय कुछ नहीं बोलते हैं। आपको पता है हम दूसरे यूट्यूबर की तरह आपको बहला फुसलाएंगे नहीं कि हाँ ये कर लीजिए। जो रियलिटी है, अगर आप plain B M S, B H M S करेंगे आपको दस से बीस हज़ार रुपये की नौकरी मिलेगी। आज अच्छी तरह से देख लीजिएगा, कॉम्पिटिशन दोनों फील्ड में है। आज की जनरेशन को देख के आप सीख लेंगे, पढ़ लेंगे तो आगे स्टेबल बन जाएंगे, नहीं तो आगे स्टेबलाइजेशन कोर्स करने के बाद भी मुश्किल है। पहले एक ज़माना होता था जहाँ पे बीएससी करके अच्छी सादी पोस्ट निकलती थी गवर्नमेंट की, वहाँ पे बच्चे भर देते थे और टीचर अप्लाई कर देते थे। परंतु आज पीएचडी करे हुए भी ऐसे घूम रहे हैं जिसको तीस से चालीस हज़ार रुपये की नौकरी नहीं मिल रही है। ये हार्श रियलिटी है, आपने समझना पड़ेगा। तो जितना आपके पास नॉलेज होगी उतना ही आपके पास पैसा आएगा। और काफ़ी सारे बच्चे पूछते हैं सर हम सेकेंड ईयर में आ गए हैं, हमें हॉस्पिटल ज्वाइन करना है, क्या कर लें? अगर आपके पास टाइम है, आप अपने एकेडमिक्स में अच्छे हैं तो ही कीजिएगा, नहीं तो सख्त मैं मना करता हूँ अपने स्टूडेंट्स को, मत कीजिएगा। थोड़े से पैसे के लालच में अपनी डिग्री, डिग्री को बर्बाद मत कीजिएगा। आगे जाके रिज्यूम लेके आएंगे, वो ये देखेगा आपको नॉलेज कितनी है। स्किल्स तो आप छः से एक साल में भी सीख सकते हैं हॉस्पिटल वाली। अगर किसी को फिर भी दिक्कत आ रही हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी अभी मेन मोटिव है आपको कॉलेज दिलाने का, किसी बच्चे को कॉलेज नहीं अलॉट हुआ है, बस विश्वास करके एक बार नीचे इंस्टाग्राम लिंक पे दे दीजिए, आपको बता देंगे आपको इस बार कॉलेज मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, मिलेगा तो क्या प्रोसेस रहने वाली है, उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। बहुत ही मिनिमम फीस में आपको बेस्ट से बेस्ट गाइडेंस दे देंगे, इसकी वादा है आपके लिए।
बिल्कुल वन ट्रिपल नाइन में, किसी से एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लेते हम, वन ट्रिपल नाइन में आपको गाइडेंस दे देंगे बेहतरीन से बेहतरीन, जहाँ पे आपको डिटेल कॉलेज के इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में पता लग गया, उसकी फैकल्टी के बारे में पता लगेगा और आपको कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा उसके बारे में पता लगेगा। लास्ट मौका है ये दोस्तों, इसके बाद कोई एडमिशन नहीं चलेंगे। अठारह नवंबर के बाद आपके कहीं पे भी एडमिशन नहीं होंगे, चाहे वो बी एम एस हो, बी एच एम एस हो, बी एम एस हो। तो आपको अगर अपना साल बचाना है तो नीचे दिए गए इंस्टाग्राम लिंक पे डायरेक्ट मैसेज कीजिए मुझे, वहाँ पे हम आपको डिटेल गाइडेंस दे देंगे। बाकी आपको समझ में आ गया हो, किसी बच्चे को फाइनेंशियली वीकर हो, अफोर्ड नहीं कर पा रहा हो काउंसलिंग, तो उसके लिए मैं वापस से बता दूंगा, प्राइवेट कॉलेज को आप अवॉइड कीजिए। प्राइवेट कॉलेज की फीस मिनिमम आप बारह लाख मानिए बी एम एस के लिए। आपको गवर्नमेंट बी एच एम एस मिल रहा है, आप जा सकते हैं, ऑप्ट कर सकते हैं, वो भी आपके लिए आपकी सिचुएशन को देख के अच्छा ही माना जाएगा। B A, B S C nursing से तो अच्छा ही है, आप मेल कैंडिडेट है तो बी एच एम एस कर लीजिए, क्योंकि बी एस सी नर्सिंग में अभी इतना स्कोप नहीं बचा है, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए अभी भी है। मेल कैंडिडेट्स को ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट नौकरी मिलती है, उसमें आपको आठ से लेके नौ हज़ार रुपये महीना मिलता है अगर आपके पास थोड़ी ठीक ठाक स्किल है तो। क्योंकि बी एस सी नर्सिंग में क्या होता है, आपने इंजेक्शन लगाना है, कैनुला लगाना है और पेशेंट को ड्रेसिंग वगैरह करनी होती है, उसमें ज़्यादा आपको पैसा नहीं मिलेगा। सरकारी बन जाते हैं तो आपको पचास से साठ हज़ार रुपये मिल जाएंगे, वो आपके स्टेट के वाइज वेरी करता है। नर्सिंग ऑफिसर भी बनते हैं तो उसके लिए कॉम्पिटिशन ज़्यादा है, पर तो हम अपने एक एवरेज स्टूडेंट के लिए बोल रहे हैं, बी एम एस कीजिए, मन लगा के कीजिए, नॉलेज होनी चाहिए आपको। पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये कमा लेंगे, बिना नॉलेज के कुछ नहीं मिलेगा, दस से पंद्रह हज़ार वाली में ही अटके रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। बाकी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं अपने डाउट्स को, और इंस्टाग्राम लिंक पे दोस्तों डायरेक्ट मैसेज कीजिएगा मुझे अपने मार्क्स, कैटेगरी, स्कोर के हिसाब से, जहाँ पे हम आपको बता दें आपको बेस्ट से बेस्ट कॉलेज कौन सा मिल सकता है। अभी आपके पास लास्ट मौका है, इस मौके को गंवाइएगा मत, जिसके कारण आपका एक साल बर्बाद ना हो। Thanks for watching this video.